अगर आप लोग भी Bill Gates और Steve Jobs को राइवल्स मानते थे तो आज का ये वीडियो बड़े ध्यान से देखेगा 1997 में जब Apple Company दिवालिया होने की कगार पर थी तब Microsoft के Bill Gates ने Apple Company में 150 मिलियन डॉलर्स का इन्वेस्मेंट करके उसे दिवालिया होने से बचाया था तब Bill Gates अपनी कंपनी Microsoft में भी ये पैसा लगा सकते थे पर उन्होंने ऐसा नहीं किया और Apple Company की मदद की जिसके बाद Steve Jobs ने उन्हें जादूगर भी कहा था और ये भी का जाता है कि अगर Bill Gates ने Apple में निवेश ना किया होता तो आज आप iPad, iPhone या iMac जैसे प्रड़क्ट नहीं देख पाते दुनिया की सबसे बड़ी सूपर पावर माने जाने वाले अमेरिका को चीन ने एक बहुती बड़ा जटका दिया है कैसे मैं आपको बताता हूँ दुनिया की दूसरी सबसे ताकतवर अर्थ विवस्ता चीन ने अमेरिके मामले में अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है अब दुनिया की कुल संपत्ती में चीन की हिस्सेदारी करीब एक तिहाई हो गई है एक report के नुसार चीन के पास 2000 में सिर्फ 7 trillion dollars की संपत्ती थी लेकिन अब 2021 में चीन की संपत्ती बढ़कर 120 trillion dollars हो गई है इस लिहाद से चीन ने 20 साल में 113 trillion dollar की चलांग लगाई है वही अमेरिका की संपत्ती में 90 trillion dollars की बढ़ोते होई है जो की चाईना से कम है गैस कि आपको भी ये लगता है कि चाइना एक नया सूपर पावर बनने जा रहा है कोमेंट सेक्षन में जरू लिखेगा जढने से रोकता है और नए बालों को उगने में मदद करता है इस प्रोटीन से गंजेपन की समस्य का स्थाई समाधान निकाला जा सकता है अभी इसका ट्राइल चूओं पर चल रहा है लेकिन जल्दी इसका ट्राइल इंसानों पर भी किया जाएगा आपके घर में इस ओशदी का इंतजार कौन कर रहा है कोमेंट सेक्षन में ज़रू लिखेगा स्क्विट गेम्स कितना पॉपिलर है ये तो सभी जानते हैं और अब इसी तरह स्क्विट गेम्स के नाम से क्रिप्टो करंसी भी आ गई है और ये squid games जितनी ही popular हो रही है ये crypto currency केवल 6 दिन में 0.12 डोलर से 12 डोलर पर पहुँच गई यानि कि इसने करीब 1,00,000 परसेंट का return केवल 6 दिनों में दिया है मतलब अगर आपने इसमें 10,000 रुपे पहले दिन लगाए होते तो आप केवल 6 दिनों में 1 करोड के मालिक बन जाते और हैरानी की बात ये है कि इसकी price लगातार बढ़ती ही जा रही है सात्वे दिन ये return अचानक से बढ़कर 3,00,000 परसेंट हो गया यानि कि एक दिन में 1 करोड से सीधे 3 करोड लेकिन अगले ही दिन अचानक से इसकी value 99.99% तक गिर गई और इसी वज़े से लोग इसे scam तक बोल रहे हैं वैसे तो हम सभी ये जानते हैं कि दिपावली का त्युहार भगवान श्री राम के वनवाज से अयोध्या लोटने की खुशी में मनाया जाता है लेकिन आज हम आपको ऐसे 4 mythological कारणों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी वज़े से भी हम दिपावली के पर्व को मनाते हैं पहला कारण इसी दिन महाभारत के पांडव अपने 13 वर्षों के वनवास के बाद अपने राज्य लोटे थे दूसरा कारण इसी दिन कार्ति का मवस्या को राजा विक्रमादित्य का रज्य विशेख हुआ था तीसरा कारण इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर रक्षस का वद्ध किया था और चोथा कारण इसी दिन समुद्र मंतन के दोरान माता लक्ष्मी जी ने इस सिष्टी में अवतार लिया था गाइज क्या आप इसके अलावा कोई और माइथा लोजिकल कारण जानते हैं कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और इसी के साथ आप सभी को A2 फैमिली के तरफ से have a safe and happy दिपावली Thank you so much